Hey good morning guys, कैसे हैं आप सब? लेकर हाजिर हूं मैं आपके लिए एक नया टॉपिक ट्रिक्स एंड टिप्स के अंदर। ये दोस्तों मेरा नया वीडियो है और इस टॉपिक में आपको बताने वाला हूं how to record steps to guide anyone. Means मैं आपको ये समझाऊंगा कि किस तरह से आप किसी को गाइड करने के लिए जो भी स्टेप्स अपने पीसी के अंदर लेते हो, आप उनको पिक्टोरियल फॉर्म में कैसे दूसरे के पास सेंड करोगे ताकि वो उन स्टेप्स को पिक्टोरियल फॉर्म में देख करके अपनी प्रॉब्लम्स को चुटकियों में सॉल्व कर सके। चलते हैं, बढ़ते हैं इस टॉपिक की तरफ। क्या है दोस्तों ये? तो दोस्तों इस चीज का नाम होता है Step Recorder. Step Recorder काफी ज्यादा हेल्पफुल होता है, हमारी हेल्प करता है कई सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में। तो सबसे पहला मैं आपको बता रहा हूं, it records each and every step. Means जब आप कोई स्टेप लेते हो तो ये उस प्रत्येक स्टेप को रिकॉर्ड करता है and give the pictorial form of steps. यानी आपने जो भी स्टेप्स लिए हैं आपको उनका पिक्टोरियल फॉर्म रिप्रेजेंट करता है। आपको ये स्क्रीनशॉट्स के रूप में आपके एवरी क्लिक को रिप्रेजेंट करेगा। Guide you in an easy mode, ये आपको बहुत ही इजी मोड में गाइड कर सकता है and solve your problems in few seconds. और जो भी आपकी प्रॉब्लम आती है आप कुछ ही सेकेंड में उस प्रॉब्लम को इन पिक्चर्स को देख करके सॉल्व कर सकते हो। Use as a PSR. PSR का पूरा नाम है दोस्तों प्रॉब्लम स्टेप्स रिकॉर्डर। यानी आप इसको किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए स्टेप रिकॉर्डर की तरह यूज कर सकते हो। And mostly use to record troubleshooting. अगर आप अपने पीसी के अंदर किसी ट्रबल को शूट करते हैं, यानी कोई प्रॉब्लम आती है उसे सॉल्व करते हैं, तो आप उसे सॉल्व करने के लिए कौन-कौन से स्टेप्स को लेते हैं, उसको यूज करने के लिए, उसको रिकॉर्ड करने के लिए मोस्टली यूज होता है Step Recorder. तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा, काफ़ी ज़्यादा प्यार आप लोगों ने मेरी वीडियोस को दिया है, बहुत ज़्यादा शेयर किया है, लाइक एंड सब्सक्राइब किया है, और इसी तरह से दोस्तों आप आगे भी करते रहेगा। आप लोगों को बहुत बड़ा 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 वाला thank you, और इतनी बार thank you आप खुद ही देख लो, ये thank you आप सब लोगों के लिए है। और दोस्तों प्लीज़ सपोर्ट करते रहिए, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और एंड तक वीडियो ज़रूर देखें ताकि आपको कंप्लीट नॉलेज एक बार में मिल जाए, आपको बार बार एक टॉपिक पे मेहनत ना करनी पड़े। चलिए शुरू करते हैं अपने प्रैक्टिकल को। सबसे पहले दोस्तों आपको Step Recorder ओपन करना है। अब ओपन करना है तो कैसे कैसे ओपन कर सकते हैं, सारे तरीकों को सीखते हैं। आपको सबसे पहले स्टार्ट पर क्लिक करना होगा और जब आप स्टार्ट पर क्लिक कर देंगे दोस्तों तब आपको ऑप्शन मिलेगा विंडोज एसेसरीज। आप विंडोज एसेसरीज में जब जाएंगे दोस्तों तो वहां आपको एक ऐप मिलेगा स्टेप्स Recorder। आप इजीली इसको यहां से क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। दूसरा आपका इजीएस्ट तरीका यह है कि आप यहां सर्च बटन पर क्लिक करो और आप स्टेप्स को टाइप करो, आपको ऊपर ही स्टेप्स Recorder नाम का ऐप सर्च होकर के मिल जाएगा। और यदि आप चाहें तो विंडो प्लस आर बटन को हिट करें, इससे रन कमांड ओपन होकर आ जाएगा और आप यहां टाइप कर दें PSR। ऐसे करके आप एंटर करेंगे तो आपकी स्क्रीन पे स्टेप्स Recorder नाम का ये जो ऐप है वो ओपन होकर आ जाएगा। अब मैंने ऐप तो ओपन कर लिया, बट मैं आपको किस चीज का सॉल्यूशन बताने जा रहा हूं। दोस्तों मेरे लैपटॉप पर मैंने पहले ही एक सेटिंग बंद कर रखा है, मैं उसे आपको ऑन करके दिखाऊंगा और उसके सारे स्टेप्स कैसे मैं यहाँ रिकॉर्ड करूंगा वो मैं आपको दिखाऊंगा। दोस्तों मेरे लैपटॉप पर वाईफाई कनेक्ट नहीं हो रहा, यानी कोई भी मोबाइल नेटवर्क, कोई भी वाईफाई का नेटवर्क यहाँ डिस्कवरेबल नहीं है। तो ये कैसे सॉल्व होगा प्रॉब्लम, मैं इसी को रिकॉर्ड करूंगा। तो मुझे सिंपली क्या करना है, स्टार्ट रिकॉर्ड पर क्लिक कर देना है और इसे मिनिमाइज मोड में डाल देना है। अब आप अपने स्टेप्स को ले सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूं कि आपको सबसे पहले क्या करना है। यहाँ जो नीचे आपको दिख रहा है नेटवर्क का आइकन, आपको वहां क्लिक करना है। उसके बाद आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग्स पर जाना है। नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने आएगा दोस्तों ईथरनेट। आपको ईथरनेट पर क्लिक करना है। देन चेंज एडेप्टर ऑप्शंस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहां क्लिक करेंगे आपके सामने नेटवर्क कनेक्शंस का विंडो ओपन होकर आ जाएगा और यहाँ पे आपको ऑर्गेनाइज के अंदर आपके कंप्यूटर के सारे नेटवर्क्स नजर आएंगे। तो आप यहाँ देख रहे हैं वाईफाई दिख रहा है आपको, बट वो डिसेबल्ड है। तो आपने इस वाईफाई पे राइट क्लिक करना है और इसको इनेबल कर देना है। दोस्तों जैसा ही आप इनेबल कर देंगे आपके लैपटॉप या पीसी पर वाईफाई जो है काम करना शुरू कर देगा। अब ये इनेबल करने के बाद आप इस विंडो को क्लोज कर देंगे, आप सेटिंग्स को भी क्लोज कर देंगे और यहाँ नीचे आप अगेन नेटवर्क पे क्लिक करिए और आपका जो भी वाईफाई का नेटवर्क होगा वो यहाँ डिस्कवरेबल हो जाएगा और आप उसे कनेक्ट कर पाएंगे। तो ये है दोस्तों ईजीएस्ट मेथड। अब मैं मेरे मोबाइल का हॉटस्पॉट ऑन करता हूँ और मैं आपको लैपटॉप पर दिखाता हूँ कि किस तरह से ये वाईफाई को कनेक्ट करेगा। देखिए दोस्तों वाईफाई एक्सेस हो चुका है और मेरा लैपटॉप वाईफाई से कनेक्ट हो चुका है। अब आपने देख लिया कि किस तरह से आपने यहाँ पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया। अब जब आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है तो आप स्टेप रिकॉर्डर्स पर जाएं और रिकॉर्डिंग को स्टॉप कर दें। ऐसा कर देने से आपके सामने कुछ ही सेकंड्स में स्टेप रिकॉर्डर के सारे के सारे स्टेप्स आ जाएंगे। आप इसे फुल स्क्रीन कीजिए।
अब आप देखिए यहाँ पे कितना डीपली और बहुत क्लियरली आपको इसने सारे स्टेप्स दिखाए हुए हैं। स्टेप नंबर वन, कितनी तारीख को कितने बजे, ये सब कुछ दिखा रहा है मेरे सामने। तो यूजर ने लेफ्ट क्लिक किया है कहाँ, नॉट कनेक्टेड ऑप्शन पे, जो कि नो कनेक्शंस आर अवेलेबल एक बटन होता है। यानी मैंने इस जगह पर, देखिए पॉइंटर इंडिकेट कर रहा है, इस जगह पर मैंने जाकर क्लिक किया है। स्टेप नंबर टू क्या है, यूजर ने लेफ्ट क्लिक किया नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग्स पर। तो आप देख रहे हैं मेरा पॉइंटर इंडिकेट कर रहा है, मैंने यहाँ पर क्लिक किया था। देन मैं कहाँ गया हूँ, सेटिंग्स नाम की ऐप के अंदर मैंने ईथरनेट पर क्लिक किया है। नेक्स्ट स्टेप में मैंने चेंज अडेप्टर ऑप्शंस जो एक लिंक है उस पर क्लिक किया है। और नेक्स्ट वाईफाई, और वाईफाई जो कि डिसेबल है उसको मैंने एडिट किया, और एडिट करने के बाद मैंने उसे इनेबल किया, और इनेबल करने के बाद मैंने इसे क्लोज कर दिया। देन मैंने सेटिंग्स नाम का ऐप क्लोज कर दिया। देन नॉट कनेक्टेड वाले ऑप्शन पर मैंने दोबारा से क्लिक किया, और यहाँ जाने के बाद मैं देख रहा हूँ कि वाईफाई का जो सिग्नल है वो डिस्कवरेबल हो जाएगा। तो मैंने राइट क्लिक करने के बाद उसको रिफ्रेश किया था, वो भी इसने रिकॉर्ड किया क्योंकि मैंने बोला था ईच एंड एवरी स्टेप ही रिकॉर्ड करता है। अब लास्ट आपने देखा कि किस तरह से वाईफाई कनेक्ट हुआ, देन फाइनली मैंने उसको स्टॉप कर दिया। तो ये दोस्तों आपको नीचे टेक्स्ट फॉर्म में भी सारे स्टेप्स लिख करके देता है और पिक्टोरियल फॉर्म में भी देता है। सबसे बेस्ट आपको ये किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मिल जाएगा। अब आप इसे कैसे किसी के साथ शेयर करेंगे, तो दोस्तों आपको इसे करना होगा सेव, और सेव करते वक्त आप इसे किसी लोकेशन पे डाल दीजिए। मैं इसे डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूँ और मैं इसे नाम दे रहा हूँ हाउ टू एनेबल वाईफाई। आप इसे नाम देने के बाद सेव कर लेंगे, ये एक जिप फाइल के रूप में सेव हो जाएगा। सेव करने के बाद दोस्तों ये फाइल आप किसी के साथ शेयर कर सकते हैं, और जैसे ही वो इस फाइल को ओपन करेगा तो आप इसमें देखेंगे आपको एक फाइल दिखाई देगा ब्राउज़र का, और ये आपके डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र पर जाके ओपन हो जाएगा, जो कि अभी विंडो टेन और इलेवन के अंदर माइक्रोसॉफ्ट एज है। तो मैं इसे डबल क्लिक करके ओपन करूंगा और ये मुझे ब्राउज़र पे वो सारे स्टेप्स दिखा देगा जो कि मैंने लिए थे। तो ये सबसे आसान तरीका होता है किसी भी प्रॉब्लम को शेयर करने का, उसे सॉल्व करने का। अगर आप किसी को कॉल पर या किसी को किसी और तरीके से किसी स्टेप्स को बताते हो तो हो सकता है वो मिस्टेक कर जाए, उसको वो चीज़ समझ में ना आए, लेकिन आप यहाँ पर देखिए कितनी आसान तरीके से आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाए। और आप दूसरे को बैठे बैठे गाइड कर सकते हो, आपको कहीं किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, आप बस उसको ये स्टेप रिकॉर्ड करके भेज दो और वो उसको देख करके ईजिली अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर पाएगा। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से सारे के सारे स्टेप्स ओपन होकर के आ, सामने आ जाएंगे और वो इसको देख करके अपनी सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर लेगा। तो ये था हमारा आज का प्रैक्टिकल स्टेप्स रिकॉर्डर, और इस ट्रिक एंड ट्रिप को आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो ताकि वो भी इस ऑप्शन को जान जाएं। इसी तरह मैं और सारी, बहुत सारी Awesome वीडियोस लाता रहूँगा दोस्तों, आप इनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अपने दोस्तों से कहिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो खुद भी सब्सक्राइब करें और अपने और दोस्तों से भी सब्सक्राइब कराएं।
और बने रहिए इसी तरह से यूट्यूब चैनल पे, मैं लेकर आता रहूँगा आपके लिए बहुत सारी टेक्निक्स। मिलते हैं अगली वीडियो में।